बिलाएगड के स्वास्त विभाग में पदर्स्त BPM ने अपने ही विभाग के CHO महिला करमचारी के साथ छेड़ छाड़ कर दिया बताया जा रहा है कि और चिक निरक्षन करने की BPM थनेश्वर पठेल CHO महिला करमचारी की कारिस्तल पर पहुंचा और महिला करमचारी को अकेले देखकर महिला से अश्लीर हरकत करने लगा जिसका महिला ने बिरोध भी किया महिला की बिरोध करने पर BPM थनेश्वर पठेल ने इस घटना के बारे में किसी को ना बताने की धंकी भी दिया धंकी से डड़े बिना ही इस घटना की जनकारी महिला कर्मी ने 36 गर प्रदेश स्वास करमचारी संग को दी 36 गर प्रदेश स्वास करमचारी संग के पताधिकारियों ने बलादा बजार CMHO से मामले की शिकायत की संग ने आरोपी के खिलाफ FIR कराने सहीद बरखास्तगी करने की मांग की है इधर CMHO ने इस घटना को सवंदेशील बताते हुए जाज के बाद करवाई करने का अश्वासन दिया है ऐसे में 36 गर स्वास कर्वी करमचारी संग आरोपी के खिलाफ करवाई नहीं होने से मामला और गरम हो जाएगा हमारे एक सियर्टों के साथ मिज विएप किया गया है जिसके सुचना मेरे पास आई है उस संबंदी में अभी जानकारी ले रहा हुए उसके बाद उसके उपर सक्ते सक्त कारवाई की नहीं हुए सिम्गा वाले मामले उसके टर avenue नहीं हुए है इसरे मामला में इसमें क्या खैए नहीं सब्सक्राइब उसके द्वारा बत्तमीजी की गई, छेड़ शार की गई, ड्यूटी प्रेड गई, जिसके कारां लड़की और लड़की के परिवान पुरा आहग है, और जिस बीपियम ने किया, उसका सपोर्ट वहां के थंड़ चिकिस्टा दिकारी के द्वारा किया गया। इसके संग्यार 36 गरपते स्वास कमचारी संग को जब दिया गया, तो आज हम सीवीजो साब से मिलने आया, हमने इस बस तोर पे कहा, क्योंकि विभाग में कार इस्थल पर कार के दवरान बीपियम के द्वारा छेड़ शार की गई, और सालरीक दोहन करने का प्रयास किया, ज ऐसे जिसी बात यह है, जो जगन्या पराद है, ऐसे बीपियम को तदकार सेवा से समाप करने के साथ साथ विभाग उसके विलुत एफ़ाया दर्च कराए,